लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अपर प्रेस करें और डोल्ट इले को सब्सक्राइब को अठाव भीवार बेली अल्टाइब अरे अद्धा भाई चत्रचाया आफ्टा शाने अरे, मैंने खार पुद्धिलें की जाए अरे पापा ली इसब क्या हो रहा है? वही, जो मिनिस्टर लो गधान सभामे करते है अरे यह कैसा बाड़ा लेख्या है तुचुचुचुचुबाद अनोती लगाती है क्या हो मैं? ताब आगे ने जाए आगे लफटा चालू है चलो यह चलो कुछ नी होगा अरे क्या कुछ नी होगा एक तो मेरी गाड़ी का कांस तोड़ दिया और उपर से वो लोग जगा देगा तो भरके कौन देगा अरे तो हमने सामान घर के चले जाए ज़ेए यह को पूश भी हो मैं आगे जाने वाला नहीं बस मारेगा मुझे ले मार मार, मार मार, मार मार एका हुआ! हाँ! और में बाहींगो चेल से निगा! भाउ! जा चुर्ञे, याप खुरक रहा है। राहुल यह आप क्या करहे हैं बटे? पाइट पापा पाइट बेटे क्या प्रोग्राम है यही सब करोगे बड़े होकर देख रहे हैं आप अरे इसमें इसका क्या खुसूर है जहां देखो गुंडे हीरो बने हुए जो देखेगा उसी की नकल करेगा न अपने बाप की भी तो नकल कर सकता जा तू नहीं नहीं पढ़ेगब एच्छाँ India बहुत बोलने लगे है तू रखील का बेटा है नचाइब जाओ जागर पड़ाई करो एंदेखना अपन गर दूगा मैं ममी चुन फंग देर ले अंगा और मममी से तो आप रंगह नी ले यही तो हमारा धंदा है पर्माइए क्या चाहते हैं जी हम लोग कैप्टेन वाडी मित्रम अंडर से आये हैं जहां हम तुर्गा पूजा दिवाली हुली तशेरा के उत्सव मनाते हैं पस उसी का चंदा लेने आ हैं लेकिन अभी तो हुली दिवाली गनपती किसी का महिना नही जाए मोजमने हादी है हम आप और आपकी फैमिली की हभाज़त यानि प्रोटेक्शन के लिए पैसे ले नहीं हाएं जे मेरी पत्नी और मेरे बच्चे के हिफाज़त harण ये प्रोटेक्शन करना कुज अची तरसे आता है त्वेड़न से कर सकते होगे, लेकिन हमसे किसे करोगे? तंड देता हुआ यूपस्टर्ड, हैं अप्रेक्टी में फिर्वाइए, आफेक्स के फिर्वे अप्रेक्शिय की पुर्थ हो थे हुए हैं तुछ। में जब जाए आदर बहुत हो गया बास सब्सक्राइब तेले को इधर टाइम पास करने के लिए नहीं पुला है बात देने करने में तेरा जमीन ले लिया क्या समझा पईस्ता उठाओ निकल ले दर से वैसे भी उमरों गयलाए तेरा बोलेगा तो एक चुकड़ा छोड़ देगा मैं तेरा कबर के वास्ते क्या बोला मैं मिस्टर काल्रा शायद आप जानते नहीं के पट्टी साल नौकरी किया मैंने सची वालिया में अब सीनियर मोसा अफवीजर राहू में कमिशनर साब मेरी अप्रोंजी उबोर्टक है कि मांफी आँक साला मेरे को शान पती लिखाता है इसे अब रस्तिया क्या थोड़ूंगा नाई कोशेर साब सबकी रिवोट करूँगा उपर ने पहुंजे मेरी अब आप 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 यह क्या किया है मैं सो सुन्झा लेता है चप साला इदा लाने से पहले समझा के लाने चाहिए था निसको अईसा है लोग के चक्कर मेरे साला अपना दो रुपे का होकात नहीं रहेगा अपना भी साला वेल्यू है मार्किट के अंदर इसको साफ कर डाल और इस कमिशनर को इसका कमिशन दे दे और सुन कर लड़कों को बेच के इसका जमीन पर अपना मित्रमनल का पाटिया लगा डाल साला फोकट में जान भी दिया है और जमीन भी अधर विज रही जै रहे हुसान आज कल किसके साथ चक्कर चलन दा है कर रश्मा के साथ या महांदर्यों के साला तो साला तिककी बेढ़ जाएगा अधर के गैम डिया थे ना इसलाव अभब अभी देर जंदा है तू आई साल कर दोना बच चलो के भी लिए पोलस चालो हैं हहाँ हैं ज BIG हैंख अरे अंकल कैसे हैंSON वेस्टलास याज आज आ एक दम चुप्चा आपकर बॉब्लमेग क्या नहीं किया लेकिन एक नया अबंधर आए बस्ती में उसने कार किया मैं उसको वही्टकर डालता लेकिन उसकी बीवी बीच में आ गई और तु डर गया मैं क्यों और ता कुछ यह अरत को माया किया किया क बात से बात निकालता है जुबान से फसाता है समझाना इसला यह ले है कि एश कर पास इने को मुझ लगाया रखना रपे चड़ा के रखा अपने इंकुत्तों को राज हम शिकारी चिकारी दौलत के आश वाराम के ताकत के और शिकार में शिकारी कुट्म का जुरूर्त होता ह इसे भी उनको पालना पड़ता है हड़ी डालते रहना पड़ता है कि अालते बालते गड़ता है वह ख।वशय में आपपש पीका कर politicianISA पुझ भुि architects से भी मेंनेस अाइ़रे रहना है क्या पुश़ता रहना रभा गटो हुआ हुआ अचला हुआ अचला हुआ करो आप आप पर आप आप सारे चलो पर दो जए आप लोगगिए टो आप दुम्टे प्रीड बुद्धे अरकल कि अखतव यहां है प्रीवरचित के है अलोगे यहां है तुम्टेज्भिरते हो लंभी कारो में तुम्टेज़् टीजिस्टेज्टू रहते हो महलों से मकानों में तुम बुरा कहते हो हमको यारो छांक लो अपने करेबानों में पिर सवाल और जवान हिसाब कर लो तुम आज हमसे हिसाब कर लो तुम कुछ तुम्हारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है साथ है दुनिया तुमारे दिल हमारे साथ है कुछ तुमारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है कौन हो तुम कहों से आए हो बात करने की भी तमीज नहीं है जमाना हमारी छोकर में तुम हो क्या तुम तो कोई चीज नहीं हुजूर इतना न करिये घुरूर दौलत पर ये शीशा चंसे किसी रोज तूट जाएगा जमाने भर को है लूटा भुजूर ने लेकिन ये बंदा आपको एक रोज लूट जाएगा सबंदर, जमाने भर करें ा आपको एक तुमारे हद है और अमारे हद है तुम ने माना के तुम लुटे रहो पर बुरा हम को कहते रहते हो हम बुरे क्यों है तुम धले क्यों हो तुम जो कहते हो क्यों वो कहते हो कुछ तुमारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है कुम शराफ़त के परदे के पीछे झुपे सौ गुनाहों की महभिल सजाते रहे हमने जो भी किया साफ खुलके किया हम है क्या हम ये जब को बताते रहे तुमने जो भी किया जुर्म है वो पड़ा हमने तो वो किया है जो करना पड़ा हमने तो वो किया है जो करना पड़ा हमने तो वो किया है जो करना पड़ा आपने जो भी है किया वो दिन तहाडे है किया तुनने तब कुछ है किया जब छाई काली रात है कुछ तुमारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है कुछ तुमारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है साथ है दुनिया तुमारे दिल हमारे साथ है साथ है दुनिया तुमारे दिल हमारे साथ है कुछ तुमारे हाथ है और कुछ हमारे हाथ है लाला.. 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 वाला.. खूल्ट ओमन जली एपू ω को यह zap lles.. चलो.. अरी.. अरे, ठीक से बैठो ना आनन, आनन, जिस्ट लिग्नॉर दें, हाँ, बाइ गुद मॉर्निंग, सुर्ण ये लड़की ये गंटे से आपका इंतजार कर रही है तुम्हें क्या करो, मैंने किसी को अपाइट्मेंट नहीं दिया था सर, वो तो ठीक है, लेकिन उसको मैं क्या कहूँ अब आई गई है तो भेजो अंदर, लड़की का क्या दो मेडम, प्लीज, आप अंदर जाएए, आईए, बैटिये आपने सुना नहीं मैंने कहा प्लीज से डाउन आपसी पुछ रहारो कि इस ऩर दमेल नहीं कर तो कि इस फ्रीजा उन्स है और एंसे की इस पूछ रहाम की कमकााँ हाँ अरिकीकman प्राक्टिषिक त्रक्टिष वाटिषी मेरे साथ मैं आप से पूछ रहा हूं कि केस क्या है और आप बोल रहें ग्राजुएट काम प्रैक्टर्स ना जाने क्या क्या बगय जा रही हैं आप बहरी हैं या बेवकूफ या दोनों नो नो सर्ब आप मुझसे क्या चाहती है एक तो यह कि आप मुझे आपके ना बंद करे मैं आपके साथ काम करना चाहती हूं मैंने विये यह लवी किया है और यह ने मेरे सटिफिकेट मैं आप सा सीखना चाहती हूं सा मुझे से क्यों मुंबई में हजार राइट्वोकेंट है मैं आपके कैस obligation के बारे में पड़ा है आपके की केस आकज के बारे में पड़ा है आप हमारे आदर्श थार आज की दुनिया में आदर्श सिर्फ एक दूद की दुकान का नाम रह गया है आदर्श दुखदाले नेकिन मेरे लिए आदर्श का नाम आनन सक्सेना है सर आपकी हिम्मत आपकी इमानदारी आपके सचा की मिसालें दी जाती है लौ कॉलेज में सर जो सच आप लोगों के दे सकता है और ना ही अपने लिए चूनिय रफोर्ट कर सकता है किसी सच बिलकुल अखेला है और उसकी जेव खाली है फिर भी सच सच है सर मुझे आपसे तनुखा नहीं सिर्फ एक मौका चाहिए काम करने का मुझे आपसे सीखना है सर प्लीज सर ठीक है अगर आप अपना क तुम फिर पर नहीं लग गई डालिंग मैंने छोड़ी ही कब थी अंकल मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है बोलो मुझे नौकरी मिल गई है वाट तुम्हें नौकरी करने की क्या जूरूरत है यह तो बहुत ही खुशी की बात है अंशू योरे ली लाकी अब तुम्हें किसी मर्ग का मोहताज नहीं होना पड़ेगा तुम उसका दिमाग खराब मत कर रहो एका सिर्फ इसे होश्यार कर रह यह शराब का प्याला होगा यह मत बोल तुझे शराब पी दिया न वह भी मेरी कमाई की है तो अच्छा है ना कम से कम अंशू तो अपनी कमाई की पिएगी अंशू मैंने तुम्हारी परविश में कोई कमी की क्या घर में तुम्हें खाना नहीं मिलता आकर नौकरी करने का म उन्हों ने इस दो साल की बच्ची को मेरी गोद में देकर कहा था पुष्पा अंशू की माँ बनना मैं अंशू की माँ तो नहीं बन सकी लेकिन अपने जीते जी किसी को इसकी खुश्यां बरबाद करने नहीं दूंगी अंशू, I'm very happy for you. मैं बहुत खुश हूँ. राहूल, हॉम्वोग हो गया बिटा? सिर्फ दो पेज बचे ममी. जल्दी करो ना बिटे. आनल, हरे तुम यहां कड़े कड़े क्या सोच रह हो? यही कि तुम जैसी खुबसूरत पड़ी लिखी, अमीर घरानी की लड़की, इस म सोचने की क्या बात है? तुमने अपनी पैरवी इतनी अच्छी की? अगर अगर अपने मुकदमों की पैरवी इतनी अच्छी करते तो पतानी कितने केस जी चुके होते है. वेल, तुमें जीत लिया, बहुत हो गया. चोड़ो, राहूला चाहिए. राहूली है ना, कोई सेंस का आता है, बेवाच् देखू क्या देखू कूछ बहुत हरे दक बहुत ह्ते शाणी कैज रहा ह dobr Tabii तो, तो मैं नी देख सकता? क्योंकि तुम बच्चे हो अरे मोर्द के बच्चे सोजा अब कल बात करता हूं अब फुल नाइट पापा कि बैद थुटा कपड्र होली कभा है खुली कभा है मांच में ना अपील साब ने तो कुछ जल्दी होली मना नहीं हाई होली है भाई होली है लग विया तुमने मेरा बाइक जला है मैंने आपकी जलाई किसी ने देखा मुझे जलाते हुए और ना यह? इसने देखा मुझे ने बोलो यार वकीन साब कडे सामने किसने देखा मुझे कि अदुए आपने आपने भी नइखा यह आपके सहते किसे वकील है आप यार आपको तो पता होना थे आ इल्जाम लगाने से पहले हो होना थे क्या अ क्या प theorize प्रूफ पर उंजे रही अरे इस अरे मतर केल तरह अगर दृको तो आज यह नहीं अब यह वा तो आपको कितना वह हुआ है कि नहीं लेकिन फिर भी अभी भी कुछ नहीं पिकिड़ा मैं आपको एचांद देता हूं आपकल तक हो देदो तो यह वह पुछ नहीं दूगा तेरे को कि यह विए आपकेल साफ अब उन्में किसी चीज़का गारेंटी नहीं दे सकता कैसे अब शायें वाज़ कर दो अब यह जो कैपिटर यार पहली बार हमारी मैफिल में आये है थोड़ा तो लेना पड़ेगा थोड़ा सा थोड़ा सा मैं बेर पी ने ने तुम्हें समझाने आया है अदालत में कानून की बादशाप बोल लेता हूं इसका मतब यह नहीं कि मुझे तुम्हारी जवार नहीं आती है मैं भी किसी जमाने में लफड़े दूनते रहता था और आज भी सामने वाली की बत्तमीजी और मेरी परदाश की हद हद मुझा है तो मेरा भी हाथ उठ सकता है अवा दंगी देने आए हो दंगी दी दी अवमक्या डर्फोग देते हैं आसर मसवरा देने आया है अपनी अर अपनी वादि अपनी लच शारिका आता है दुसरों से भी और तूम से भी ऐ हमसे भी ह Understand हो जाए अभी इसी वक्त हाँ इस वक्त तुम नशे में हो कहा जा रहे हो मार्द हो तो मुकाबला कर है अभी कोई पीच में ने आगा ये वक्ति दावर मेरे पीच में है चल कमान आडविकेट कमान कमान कराण। करतान के दिशिए करतान, काप्तिन कह वा जब हो जाए, करतान, क सब्सक्राइब करतान, काप्तिन, काप्तिन जब होश में आये तो एसे कहना, कि पहले अपनी हफाजत करना स्थिए पर दूसरों की इकवासत की बात करें चोड़ना यार यह ले बटला यह पखली गली यह तेरी बाड़ी बाड़ी कुछ बनने वाली नहीं है क्यों अपनी जान देने पर चुले लाए लेखना सुनिल शक्ति में ज़नेगा अपनी बोई से कैसे दोस्त हो तुम लोग यार अरे कल उस वकी के बच्चे ने साला मुझे मारा इतना मैं तो नशे में था लेकिन तुम लोग ने क्या किया चोड़ दिया उसको यह क्या बात करता है यार उसने तुझे हाथ नहीं लगाया तो मेरे थोपड़े पर यह चोड़ के आप लगई है तो उसके लिए बहुत अच्छा हुआ चाहिए यह चाहिए यह तो समझा वसाला वकील का बच्चा मुझे मार के यह है क्यों हीरो तुक्यों आपे दवाई लाया हूं लगा लो चल्दी तीक हो जाओगे तेंक यू तू तो बड़ अच्छा है लेकिन तुम लोग अच्छे नहीं हो तुमने हमारा भाई क्यों चलाया पता है मुझे स्कूल पेदल जाना पड़ता वो भी बंद्रा किलो का बैग लेकर तुम्हें तो पता होगा स्कूल बैक इतना बारी होता है स्कूल अब मेरे ब तुमने अमारी बैक जला दी ना इसलिए उन्होंने तुमको इतना मारा क्या तेरे पापाने मेरे को मारा हां उनसे पंगा मत लेना पता है वो बॉक्सिंग चैंपियन है देख सुन मेरी बात सुन तेरे पापाने अपनको नहीं मारा आप उन खोद गिर गया समझा और यह ल को रहता है बुलाब उसको उमरबाद या पोल्ड के मुटे ने पसानी क्या कर दिया का, कौशे अपीफ़व करना आपके हफ्टे की रकव? करना नहीं चाहिए तो तू रख लेना और भागया से नहीं प्लीज प्लीज दुकान से ना बगाओ कौन भगार है सर्दाजी यह दुकान आपकी है ना अगर आपको और पैसों की जरूरत है तो बस कह देना अगर हफते की बात की तो हफता भर मारूंगा तुझे यह क्या कर रहे आप अपना काम करिये न क्या हुआ मैडम यह चोड़ी कर रहा है साला शर्म ने आती पुलिस को बलाओ अरे यार यह क्या कर रहा यार बैट बोई जी बैरी कुट बोई अपना ही बंदा है चोपका शर्दाजी वालियों को अंदर आने दे चोड़ी कर रहे दे डरते आप इंसे क्यों मैं हूँ ना पुलिस में देने ना चाहिए ऐसे लोगों को अब हुआ कफ्तान साव अब हुए ना करेक्ट ग्रामर मैं करता हूँ यू डिजर्वे क्लास ओफ लसी ओ लसी के पच्चे हफ्ता निकाल वरना हफ्ता भर मारूंगा रहने दे कैट्टन रहने दे एक लड़की क्या देख ली मैं तुझे चोल लगने लग देख लिया देख लिया तरास्ती रूप यह बहुत पाते कप्तान यह दोसी हम नहीं अब बस करना यार एक बबर एक बार सुरी बोला ना भी तु तु चुप करना यार अजया जान जेख यार वो तुझे बोले गाई देख यह बड़े बापका छोगरी टाइप साना यह अपने लिए अपने लिए तो विन बापकी नाइट्विनी सही है य जो नहीं उसके बढ़ा एक बमें बखल एक है करनां रसका रसकारी तुझे कहा हमोगे 5 कि जए ञरे में शहार ना भाइन में थक्ली को निए तु नहीं जजै बघ्सचत इसका भाई लगता है क्या चल फोट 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 मैं कहता हूं छोड़ो इसे पापा की बात मान लो वर्ना मुझे भी तुमारे लिए महलम लाना पड़ेगा पुद्य के साथ उसका पिल्ला भी बोलने लगा अगर मेरे बिटे को हाथ लगाये तो है चमिया भी शेरिनी बन रही है कि कर दो हमाने न से जुक्छだ आप हशा संगी है नهم से जह आइ कि यह नोला पॉला नियों … पेखर घर वे का ड़ दो नो नोले बाइब पाइब भारी भादेदे अब पता जाले कि इस अप्पी नाभू का अब तुर भूटा जा देखता जा तुर हाथ जोड़के आएगा वा था कि अ कि अ अ कि आखुरिए पर नुपर नहीं तुरिए पर भूर्टाप्पर ना शुट है केले पांच्च देकर लगत्ता है कि कलाब में फाइट करना जीखे एए साड़ाग पेड़ें एक क्याम बद्धां कैसे न ना माढद हो तुम लोग वकीर साहब ने मुझे रोमी के गैक्ट से बचाया और तुम लोग, तुम लोग यहां बैक्के तमाशा देख रहे हैं। पापा मुझे तो पता ही नहीं था पितना अच्छा फाइट करतो, आप तो कैप्टेल चे भी अच्छा फाइट करतो ह kilogram आप खाइटल एक निजया एल एल खाइव क्या बात है हिरो आजा साबाज यह किसकी है साब तेरी है देख सथी आज से तो इस्कूल पैदल नहीं जाना पड़ेगा रहुल है रहुल क्या हो रही है चलो नीचे उतरो पापा देखो हिरो मारे लिए न्यू बाइक लाए किती स्मार्ट है ना यह हम पर इतनी महरबानी की अधिर वजह है ऐसी कोई बात ने वाकील साब महरबानी तो आपने किया इसलिए क्यूकि आपने वह नाइट प्रीन को रोमी की गैन से बचा लिया और दूसरी कि हमने आपकी बाइक जलाय थी इसकी वच्छे रावल को रोस पैदल स्कूल जाना पड़ता है तो यह बाइक आप पी रख लीजेए यह बाइक आप लाइक काहँ से शोरूम से यार अरे उसकी मालिक पर हमारे कुछ उदारी निकलती थी कैसी उदारी अरे अधि गनपती कि चंदे की खुश शोरूम के मालिक ने आपको चंदे के बाइक दे थी कि खुशी से तो नहीं दी थोड़ा उस पेहस मतः कीजिये यह बाइक रखी लिए ा प्लीज, हाँ महम साब आप ही रही हमारी सभा माए ले जाए ना हमें चोरी की बाइक नहीं चाहिए चोरी की भाइक 2005 मे बिल्कुल नहीं हमारी बाइक नहीं थाक वरी मच तो आपको लेड़ी पड़ेगी राओ स्कूल कैसे जाएगा यार अज़िए इस्पेक्टर साब यहीं हो गुंडे जिन्हों ने हमारे शोरूम पर बाइक चोरी की हैं अरेस्ट कर लोगों को देखिए इंस्पेक्टर साब यह मिस्टर आनन्द हमारे वकील है बिना वजा जानते हैं जी हां मैंने बहुत अच्छी तरह से जानता हूं आपके वर्दी को खत्रा हो सकता है अगर आपने इन्हें अंदर नहीं किया तो क्योंकि मैं कवाही दूगा यहां यह थीटने किया वकिल साब यह जल एक धिल अचट अ कि अधिए नाइट विए आपको बोला सिदा पुलीस टेशन आजाए अरे वागमारे साब अभी तक तरह प्रमोशन नहीं हुआ क्या अबया चोप अरे आउल्ड़ा कम से कम टीवी लगा दिया होता है आपने तेयार जिल सब कुछ बलता है मालूम है तो क्या आपने आपको केस को यहीं ड्रॉप कर दीजिए अरे आप भी विजी आदमी होंगे और मेरा भी खामका का सर्दक बचेगा देखिया मैं वकील हूँ अगर आप इनका एफायर नहीं लिखेंगे तो कल सुबह आप अदालत में ख़ले होंगे ठीक है लिखवाईए कैप्तिन दादा और उस आपने फिर हमारे बच्चों को अंदर कर दिया अरे किरन भाई आईए आईए किरन भाई आपके लिए चाय मंगवाओं स्पेशल यह नहीं नहीं यह सब भालतों का फॉर्मेलेटी नहीं चाहिए बस इन बच्चों को फॉरन रिहा कर दो वो नकालरा साथ नाराज हूँ इं इन बच्चों के जमानत के कागजाद कागजाद देख सकता हूँ हाँ शौक से अगर आप चाहे तो इसकी फ्रेम बना कर अपने घर की किसी दिवार पर भी लगा सकते हैं मेरे घर की इंगिरे डेकोरेशन के लिए खीमती राइका श्रूलिया लेकिन मेरे घर के दिवार पर गांधी और नेहीं की तस्वीर जिन्होंने कभी खाब में भी नहीं सूल आप लहें कि जिस मुल्के आजादी के लिए वो लोग लड़ रहें उस मुल्क में एक दिन है रूंडों की गरफतादी आपे लिए उंके सवानक के कागजात धरीया जै उन्होंने खाब में भी जिस नौजवान पीडी के लिए वो आजादी लाये थे, वो जेल को अपना स्कूल समझेगे, और जेव का तरह डाकू, पॉकेट मार और डॉन पनने का सपना देगे, इंस्पेक्टर साब मैं तो 24 गंडों के अंदर इन गुंडों को दुबारा अंदर कर दूगा, लेकिन जब है जब ही वो छाला वकील, तेरे को अंदर किया, तभ ही शरमों लीआ आया अब ही अंकल के सामने खड़ा बोने में तरे को शरम आता है, क्या बोला था मैं? उस वकील को में जटके संजा भा घाल है, बोला था मैं तुर में पर साला तिरे को तो बहुत चर्वी चड़गाई लाए ना साला फोकट का दारू और रोटी मिल गया तो अंकल को एड़ा समझने लग गया है चाह आराम कास्व ये भी करेगा मैं अंकल करेगा सब कुछ कुछ नहीं करेंगे आप तुम लोग के लिए ये भी करेगा ये भी करेंगे आप को बेवकील का मामला में खतम करूगा कि अब गया मारता है आप हाँ एसे कियो पति ने बजा लेने ले पत्ति को पेजाय क्या आप अब्साब्साब्साफ क्यों और पर हां क्यों नहीं उठा सकते हो अरे जब दस दस आजमी मिलकर एक आजमी को मारते हो तब तुम्हारी शराफत कहां गई थे अरे एक एक करकर आते तब मैं देखती हुआ जब जिन्दगी आपके सामने सारे दर्वाजे बंद कर देती है ना मैं सब तब शराफत और कुंडागिरी में ज्यादा कुछ फर्क नहीं ले जाता लेकिन आप जैसे शरीफ लोग ये कैसे समझेंगे आप तो अपनी साफ सुत्री बैलकनी में से नीचे गंदे नाली में सिर्फ थूक ना जानते हैं और उस नाली में पल रहे किसी लावारेस को अपने बराबर बिठाना जानते हैं अरे लावारे सोना आपाहिश तो नहीं अरे लावारे सोने से क्या गुंडागर्दी का लाइसेंस मिल जाता है हां लोगों को धंकाना उन पर गालें आप बरसाने का हख मिल जाता है अरे इन कमजोर बहानों के साथ जीना तो बहुत आसान है अगर वो थूपने वाले शरीफ कायर है तो तुम कमजोर हो अगर वो ड़त्वों के तो तुम भी बुस्तिल हो बुस्तिल आनंद के बरावरी करोगे आरे तुम क्या आनंद का मुकाबला करोगे आनंद की तरह जी के तो दिखाओ दिन रात वोना इंसाफी बहिमानी और मक्कारी के साथ लड़ता है अरे इन आम इंसानों की तरह जी के दिखाओ जो अपने परिवार के दुख अपने कलेजे पर रख कर भी अपन रास्ता नहीं मोडते अपना इमान नहीं बेशते तुम सब अपने आपको समझते हो अरे हीरो तो वो है तुम तो कर दिखाओ अरे अगर हिम्मद है अगर मर्द हो ना तो किसी का भाई किसी का बेटा किसी का पती बन कर दिखाओ काल रहा किए वफादारी की डारू छोड़ो और इमानदारी से एक वस्त की रोटी कमा कर दिखाओ अगर अचां तुम सबके सब और जाकर चौड़ाए पर खड़े हो जानताले बजा चकों की तरह अरद कम कापला करोगे तो इता ताम क्या है सब अबारा तुम्हारी दवाई का वक्स हो गया है कब लगी पता ही निचला दवाओ का असर है ना राओल का लो इसकूल में ना चाहर अवाँ को लेओंगी उसे क्या पर अचिदन हो यह क्या जाए ने वह जाए ने जाए रहे हो जाए ने लगारा खानाद। आप लोग है यार पड़े लिखे लोग है फाल तुमें लफडा करने की क्या जूलत आप लोगों को बस्ती में रहना आप आम फ्री में प्रोटेक्शन देंगे लेकिन कभी गनपती आया कभी क्रिकिटीम के ले चंदा दे देना लेखिए आप अची है आपका बच्चा जाने दौने पच्चे हैं अफसोस तो यह है कि अपने उमर से पहले बड़े हो गए है कुम्रा हो गए है हुआ हुआ है है अब आप कि यह किसी को देखने आई है जी हां जाहिर होस्पिटल में अहां तो फिर आप यह फोल अपने मरीज को दे दीजिएगा क्यों आपका मरीज ठीक है कमरे से भार निकलता तो अभी तक मैं खुद जेनरल वाड में पड़ा होता है मतलब बिल्कुल ठीक है पागल है क्यों उन्हें फूल पसंद नहीं मेरी शकल पसंद नहीं पूलों के लिए शुक्रिया आप यहां कल फिर वापस आएंगी जी क्यो इसी वक्त है अगर आपका मरीज भी फूल लेने से इंकार करें तो आप खुद रखी जेगा कर दो आप आप यहां हमारी कि अगरी कि यह उन्हें यह प्रक्राइब के आदि यह थे लड़की से मारीए ने ने मैने कोई जाबी नहीं है अब अब स्वांधानिना यार अपने पादें अब कोई इस गाड़ी को हाथ नहीं लगाएगा आप बस भोला ना इस गाड़ी को क्या माल देगा बाप कफलत के खेल नीजाले मोरे भाई तरे कोई चोरी कोई बेचे मोरे भाई तेरे फेजे का स्क्रूव करते हैं क्या बाद है इसे पुर्द करें चैनल पर्चानल बें यार बस थोड़ा था मूचों का भरक है तो बिल्कुल मेरी साली चेसे लग तुभी यार नेरी कहा मूच है यार क्या बात क्या चुनी क्या से बिल्कुल बश्रिश दन गया वाई है गोने टिक की पुड़ा बोड़ी बदल यह अरे अईसा बदल दाना है गफलत भाई है अप उन सबका अहलत खड़ाब हो गिला है तो साले लोग एक मामुली स्टीम क्लेर हो अधे हुआ है प्रणा अगफलत भाई क्या बोलता क्या डोस्त यह जली सेल्बेट डाल कैसा है जूओ आरे ऑबावा थे है आना हुआ अरे क्या बोलेगा इस वाला कैसे लोगों को लाइसंस देल ने तो आपको जोड़ी देनी पड़ेगी जोड़ी में क्या करूंगा तो मैं भी क्या करूंगा रखना काम आगा दुबारा को ठोक नहीं तो उसको वोलने का भाई राइट में ठोक एक असाथ भाई इस गाड़ी की बाड़ी का कितना मिलेगा अब आप यह तेरी गाड़ी को हाथ ने लगाऊँगा मेरे पास पी ऐसे गाड़ी है क्या अरे दंदे की बात वरी बावा आप कितना मिलेगा इसका पंद्रा अधर दूंगा अप भी बॉलो कितना मिलना चाहिए इसका कम से कम पच्चिस जाड़ा आना चाहिए यह बोरी तो अधर ते एक पसे जाड़ा ने मिलेगा क्या बात कर रहा है तू गफलत तरह देख देख एक डेंट भी ने यह इस अधर मेरे कुछ जल्दी से लाइक देने पागा अधर अचा गफलत इन सीटों का क्या मिलेगा देख आगे कि सीटाइप पीठे की नहीं है दोनों का मिला क्या यार गफला तू दोस्तों को भी लूटा है क्या महीं लूटता हूं है सेट आफी बोलो कितना मिलना चाहिए इसका डोनों का मिलके 1012 जर मिलना चाहिए तेक 12,000 है सेट आफी इनको कुछ बोलो मुझे बच्चा समझ कर लूट रहा है अरे क्यूं डिकरा लोगों को ची 25,000 ले ले आउए चलो लेलेता हूं आप होलते तो हम 25,000 में डन्ट इना डिंड चलने मेरे को जलि से लेंगे। लेड़ी पाबगी आडी की जाविच है क्यों पैडी में पाक कर देता हूं पूई ठोग देगा तो यहाँ ताली वाट बराबर छेए लाचसेंस चेक इन्ट कर्텟 को घ्र्गों आठीजासге जाफ़ा है इऋ पोल देने लायटे पैसे बच घेंशी कि या बाद? कीव कीव प्रिख का वर रहा है शरीया स्वस्तानी आपकल अलो है हाई है है अज कल लोगन को ट्राफिक सिगनल की कोई फिर कर नहीं देखिए किस तरह गाई तारी बीच में खड़ी कर दे और इस बात के लिए और ने आपका शुक्रिया भी आदा नहीं किया कि आ है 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 कि मेरे दोस्तों मुझे आज करनत चैन है मेरे दोस्तों मुझे आज करनत चैन है ना करार है मेरा सिर्फ इतना बसूर है मुझे एक लड़की से प्यार है मेरे दोस्तों तुम्हें दिल का लिसंनाओं तुम्हें दिल का हाल सुनाओं क्या तुम्हें दिल का हाल सुनाओं क्या मेरे दोस्तों मुझे आज कल ना तचैन है ना करार है मेरा सिर्फ इतना भुसूर है मुझे एक लड़की से प्यार है मेरे दोस्तों तुम्हें तुम्हें आज कर दोस्तों तुम्हें आज कर दोस्तों मेरी सांस सांस महक उठी के वो लड़की चैस बार है मेरे दोस्तो मुझे आज कल ना तो चैन है ना करार है मेरे दोस्तो कभी सोचता हूँ वो तूर है कभी सोचता हूँ वो पास है कभी सोचता हूँ वो तूर है कभी सोचता हूँ वो पास है मुझे हलका हलका सहोश है मुझे हलका हलका घुमार है मेरे दोस्तो मुझे आज कल ना तो चैन है ना करार है मेरा सिर्फ इतना पुसूर है मुझे एक लड़ किस्त प्यार है मेरे दोस्तो हलो आपका मरीज कैसा है मेरा मतलब आप कैसी है नहीं यार मुझे पहले पूचा जये आप कैसी है उसके बाद आपका मरीज कैसा है आप कैसी है आपका मरीज कैसा है कुछ चमने रहा है यार मुझे उमीद ही नहीं थी कि आपसे आज फिर बुराकात होगी पूच में आजा कैप्टेन बड़ी लड़की है फॉरन पकड़ लेगे सब चलो एक बार फिर आपको पूल पसंद आए मैं अंदर आ सकती हूँ नमस्ते अप अपनी के का तुम्हें एसास हुआ यह देखकर तुमसे मिलने आई हूँ घर में गज्रेला बना था सोचा तुम्हें पसंद आएगा इतनी राद गए इधर किसी ने देख लिया तो क्या सोचेगा क्यों तुम इतने बुरे आदमी हो कि तुम्हें कोई मिलने भी नहीं हो सकता मैं कैसा आदमी हूँ वह आप अच्छी तरह जानती है अरे लड़की उसे इतनी नर्मी और नजाकत से पेश आओगे तो वो समझेंगी कि आदमी कितना पिल-पिला है इतनी भी इंबत नहीं क्या आप्टन दौदा अरे जब उससे प्यार करते हो तो साफ साफ क्यों नहीं देते क्या बताओ आपको दरसल क्या है कि मैं ज्यादा लड़कियों के साथ अरे अब तो तुम बिलकुल ठीक ठाक बोल रहे थे कृद्क लड़कियों से और कैसे बोला जाता है और अगर इससे भी काम ना बने तो तुम दूसरा िरस्ता अपना सकते हो भी चाल कर सकते हो उससी उठ्वा सकते हो या आज तक किसी औरT पर हाथ में उठ्वाया समझी तो फिर अपने आलगों गुंदा मवाली किसलिए कहते ह Greece यो मैं इस्तरी तौक इसकी हिंदय के विखावे के लिए है रफा जाने के लिए घृत तुम पता है तुम दूसरों को क्यू डरते हों कि अंदर से तुम को डरे हुए हूं और यह तुम आपना कैपिटन दादा बना रखा है इसके पीछे छोप रहे हो सब्सक्राहें ने ने यह आप कैसे कह सकती है आप जानती क्या है मारे बारे में हां ने ज यानती तो नहीं में तुमारी उम्रह की लड़कों के बारे में तो जानती हूँ तुम क्या समझते हो द्रें बinaire किर सब्ञेब् path ते फूल फूल पर कितनी बून्दे हैं तुम मैं मैं तुम बस यहीं कर सब आ जाते हैं बिल्कुल बच्चों जासे हैं उसी है तुम्हारे अपने बारे में कुछ नहीं बताओगे मेरी कहानी तो चार लाइनों की है मैं साब एम साब नहीं दी दी मेरी माँ पंदरह साल की थी जग मैं पड़ा था स्कूल जाती थी चार लोगों ने मिलकर उसका बलाथकार कर दिया पैजारी बद्दामी से बचने के लिए मुझे रस्ते पेपहकर चली गए तैसी ने देख लिया होगा रहम खाकर मुझे अनाथले पहचा दिया वहां तो क्या खाना का मार खाने को ज्यादा मिलती थी इसरे भागया मैं वहां से रोटी चीन कर खाता था मैं बड़ा हुआ तो इंसानों से चीन कर खाने लगा खेल गया चेल गया तो अंकल कालरा ने छोड़ा लिया पस यहां अरे आप तो रोने लगी आप पड़े लेखें लोगों के यही प्राब्लम होती है बड़ी जल्दी आसू बहने लगते ना लेकिन दीदी आपके आसूंसे कुछ पदलने वाला नहीं है यह सब तो होता रहत है इस वक्त भी कहीं कोई पंदरा साल की लड़की का बालातकार हो रहा होगा और एक नया कैप्टेन पैदा होनी की तेहरी कर रहा होगा हम जो है उसके लिए हमें कोई असोस नहीं सिंदगी ने जो बना दिया बन गए क्या बनना चाहते है यह तो ना किसी ने पूछा ना हम है है हाई आण कर तर्द ए ने ले अड़िक आ रहा है आगार कि यह दोल्ट शुर्यर्श कर देड़न 15 00.03.30 Hahn आपका मरेज आपको देखने आया क्या ने ने वो मैं मैं भूजी आपका मतलब बिल्कुल समझ में नी आया दोक्तर जोशी वो रूमनमा दोस्तुतीन के पेशन को उनकी रिपोर्ट आगई है चिंता की कोई बात नहीं मैं कल तक उनको डिश्चाज करना आपका पेशन को डिशाज हो रहा है आजी हंडर परसंट लेकिन उनको को और दिन रहना चाहिए न क्यों क्यों नहीं पहले वो प तो क्योंकि ये डॉक्टर है ओके डॉक्त बबाई अच्छा जनाब फिर मिलेंगे कैसे मिलेंगे बाई बहुत हो गई क्या यार रात बर मगई मारी किया खुद भी निस्वाय मेरे को भी निसोने दिया क्या हुआ चले गई ना चले अब इम्म पथार एक काम कर उसको लिफ्ट दे लिफ्ट उसकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी क्या बात है को सामलम है काड़ी में स्टार्ट है ओ बॉनिट खो लिए मैं चेक करता हूँ क्या हुआ अरे आपका तो स्पार्क प्लाग ही गाया पर शिट मुझे घर जलने पहुचा था अच्छा मैं मैं आपको जोड़ देता हुआ नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं मैं वैच से फ्री हूँ हो की ठीके मगर आपी गाड़ी गाड़ी मेरी गाड़ी आप वहां पर रुस्ताव तारु दारु दारु पीवानों ओचू कर नहीं तो तो काम होते मरी जस है अरे डाली अपना गाड़ी का मोड़र ये गाली का मोड़र सेम है नहीं अ नंबर फर बिल्कुल सेमध चेंश न नंबर पर झाली छहां लुट चो चोड़ ओको चोड़ी की था तो आपने काम चोड़ की नहीं मैं तो अपना कामी कर रहा हूं अब वैसे भी मुझे ये गारी कहीं पहुचानी है तो आपको रास्ते में छोड़ दूगा यही मेरा काम है ना कहीं से गाड़ी खरीद लेता हूं फिर दूसरी जग बेच देता हूं तो आपको पुरा निगाने पसंद है नहीं नहीं बिलकुल नहीं लेकि मुझे अच्छे लगते हैं अच्छे लगते हैं अच्छे लगते हैं वैसमें मेरा घर आ गया है आगे से राइट अरे पुलीस आपके घर के भार मेरे अंगल पुलीस कमिशनर है थैंक्यू थैंक्यू बड़ा अजीब लग रहा है थैंक्यू तो कह रहे हूं लेकिन चानते नहीं किसको कह रहे हूं जी मेरा मतलब आपका नाम विजय थैंक्यू विजय लेकिन आपने अपना अलाम नहीं बताया है सारी अंच्छू अच्छू अच्छा मैं बाद में बात करती हूं हाँ अंटी कौन था वो कौन कौन आंटी वही जो तुमें छोड़ने आया था वो विजय वही जो हमेशा हर जगम उससे टकराता रहता है टकराता रहता है ओ गौड भाई आदमी है के गाड़ी बिलकुल पागल लड़का है आंटी उस दिन अपने मरीज के लिए लाए हुए फूल मुझे दे दिये हो सकता है तुम उसे अच्छी लगती हो इस तो फ़णी आँटी आज सर की हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने की खबर संथे उसका मूह उतर गया और वो डॉक्टर को समझा रहा था कि सर को हॉस्पिटल में रखने के लिए डॉक्टर ही इंग्यूस हो गया मुझे ता समझ किस से नहीं मरीज को देखने आने वालों से कुछ लेना देना हो मतलब अपह तब तुमसे मुझ से हां मुझ से वह क्यूंकि वह तुमसे प्यार करता जचा ते पृप तो हो जाओ तुम तो मुझगरा। रही हो आण शुप, यार और अटि क्या रही है!! वही तुम में इतनी देर से सुनना चाहती हो और वो तुमसे कहना चाहता है नहीं यार मैंने बोल सकता है नहीं बोले गहाना तेरी सब्सक्राइब बोलता हूं I love you हुँ चलना मजाक हो लेकर कम आले फुस्ट बोलेगा ना इसे गुंगा बना रहो ये अरे जिसे बोलेगा भी हो जाएकी बहुत देरी हो जाएकी मेरे भाइड समझा करा तो प्यार अंधा हम होता है रोमयो छ्य के मजनु तक फराज जडा से अथिम क्याप्टन एक कांट कर फोन उठाव सब बोल दल रोत बास क्याप्टन यहां से फोन उठाव वहां गंती बजी सम्झो शैनाई बजी हलो येस अंचु देखो मैं तुमसे प्यार करता हूँ आई लव यू अब चाहे तुम्झे मारो पीटो कुछ भी करता हूँ मैंने तुम बोल दिया आई लव यू तुम बस 20 साल लेट हो गए अनफॉचनेटली मैं शादी शुदा हूँ क्या मैं अंचु की आंटी बोल रही ह अई बेटा शेले बदेगी न ऐसकी आउटी को बोल दिया किसका अंटी तुम्हारा ही है लो अंशु से बात करो हलो है अँटी यह तो क्रेंगौल है यह तो रॉंग नंबर है नंबर तो राइट ही है फिर बात क्यों ने कर रहा कोई मुझसे तो बहुत कर रहा था कौन है वही जो तुम्हें कभी फूल कभी लेफ्ट कभी जाने क्या-क्या देता रहा है कौन विजय हलो इस तर विजय है विजय बोलो मैं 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 बोला उसने बस मैं मैं कर रहा है विजय मैं फोन लेकी बैठी हूं कुछ कहना चाहते हो विजय कुछ बोलोगी या मैं फोन रखूँ आंशु आ लव यू कह दिया क्या बोली है काथ बोली सब तेरे पचेसे देख़े की अडे मेरा निथा ये तकले कथा आओ अब ये अब अब कमपूट अब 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 कर ने अरे वा आज तो मेरी अंशु कुछ जाद ही खुबसूरत लग रही है बैए क्या बात है कुछ नहीं आंटी मैं ऐसे ही बाहर जा रही थी अच्छा ऐसे ही तो तुझे इससे पहले कभी इतना सच धच के बाहर जाते नहीं देखा क्यों क्या खास बात है यह तो तू ही बता इ कुछ नहीं आंटी मैं तो सर्फ हॉस्पिटल जा रहे थी बॉस में मिलने ओहो फिर तो तेरी सारी मेहनत बेकार हो गई क्यों मिस्टर सक्षेना को तो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया है उनकी वाइफ का फोन आया था अरे अंशू तेरा चेहरा क्यों उतर गया भाई मरीज की ठीक होने की खबर सुनके किसी को उदास होते तो मैं पहली बात देख रही हूं कब आया तो फोन फोन कुमार गोली मुझे तो यह चिंता लगी हुई है कि वहां कोई और भी तो आया होगा देखने वाला मरीज को अ अंटी उए बहुत हैं ऑगला तो भी चाहता धा लेकिन सबके साथा था ना क्या नहीं वह सिर्फ वह बोलना क्या था समझ में आया तो तो जैसे दोस्तों ने कहां कहां टिया लबू यह यह मैंने गप का अभी आप यह हितो कह रहें किया है कुछ और बोलना चाह रहे थे लेकिन आ आंशु इसलिए तुम्हैं आपसे माफी मांग रहा हूं किस बात की माफी मांग रहा है बलते हैं I love you बोलने की अच्छा तो आई लो भी बलके आपने गलती की कि नहीं मैंने कोई गल्ती कि आपसे माफी मंगे यही मेरी कलती ऑधे बड़े बत्तमीज है ूप इसका गडण चाहिए गडण ऍजञ हो इसका रहे अपस का मला है हमारा भी आपस का मामला है फतim के और रहा है जो जो भूरूती फोन पर मज़ा करने की यह मज़ाग नहीं मैं सच मुछ आपसे वही कहना चाहता है तो अभी माफी मांग की मज़ी बेवकूफ बना रहे है जी मुझे ऐसा लगा कि शाद आप नाराज हो विल इसलिए और आपको यह भी लगा होगर मैं आप से नहीं यहां अप अपर आप मेरे अपर अंकल ने मुझे पाला भूज़ा है तुम्हारे पैरेंट्स गॉयू यहां नहीं है कुछ अगेले रहने का शौक है नहीं क्यों तुम्हारे आंके वो ने कह रहे जो तुम कह रहे हो डर लगता है आज सब यहीं सिखा है कि सच्छा है खुबसूरत नहीं होती मतलब तो मिल गई इस बात पर एक इन नहीं होता हो जाएगा ओ मैं गॉड बहुत देर होगी अभी बहुत टाहिए चलो रावल नमस्ते दी कैसे आप आये मुझे दीजिया अब इसने दिनों बात दिखाए दिये कहां थे इसको खुदको पता नहीं है तो आपको कैसे बताएगा है मतलब छोक्री का लफड़ा है चक्कर हम ची इतने प्यार भरेशत को कितना घट्या बना देते हो चकर लफड़ा माल तो वही है ना सिर्फ लेबल चेंज करो बस प्यार मुहबब चकर अच्छा तुम्हारी जबान में बात करती हूं ठीक है माल तो असली है ना में मतलब तुम उस जब उसके जिकरी से शर्माते हो तो उसके सामने क्या बात की होगी कि बात की नहीं करेक्शन तो हो गया है सिर्फ तुम से पूछा मैंने तुम रावर को लेकर घर जाओ चले देड़ फूट और तुम चलो ज़रूरी बात करने हैं तुमारे साथ क्याप्टन तुम नहीं कभी सोचा है कि जब उसे तुमारी असलियत का पता चलेगा तो उस पर क्या भीतेगी हाँ क्या उसे सच बताऊंगा तो नफरत करने लगेगी उसे और मैं उसे खोना नहीं चाहता जूट बोलोगे तो वैसे भी उसे कोदोगे अब लेकिन अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है तो तुम्हारे सच में तुम्हारा प्यार जलकेगा जिसी वो इनकार नहीं कर सकते और इतना जान लो कैप्टेन कि तुम मवाली हो यह तो बर्दाष्ट कर लेगी लेकिन तुम एक मकार हो यह वो कभी बर्दाष्ट नहीं करेगी मैं मकार नहीं हो दीदी लेकिन आप एक आउरत है आप ही बताईए अगर कल आपको पता चलता है कि आनत बाबु वकील नहीं है गुंडे है मुवाली है तो आप क्या करती है मैं मैं हमसे तभी प्यार करती है सच सच लेकिन मैं उनसे इतना जुरूर कहती कि अगर वो मुझे सचे दिल से प्यार करते हैं तो उन्हें बदलना होगा और इसमें मैं उनकी पूरी मदद करती है करते है नले वो अल्शी हो मैं तुमसे कुछ क्याना चाहता है पहले मैं तुमें कुछ देना चाहती हूं लिरीज फर्स्ट क्या है यह मैं तुम इसमें मेरा सब कुछ है मेरा कल मेरा आज मेरे सपने मैं जो भी हूँ जैसे भी हूँ इसमें है जब तुम नहीं मिले थे तो यही मेरा सब कुछ थी एक यही थी जिसे मैं अपना सब कुछ कहती है इसे पढ़ना हुई जै तभी तुम अंशु का समझभाओगे अंशु क्या चाहती है किस चीज ने ड़क दी है अंशु के बड़े बड़े सपने नहीं है पस एक चोटासा घर हो उसमें बड़ी बड़ी खिड क्या हूं ताकि थेर सारे हवा और धूप अंदर आ सके और दर्वाजा अंशु के दिल की तरफ खुला तामन में फूल से बच्चे और तुम्हारा साथ और तुम्हारा डर मैंने जिंदगें पहले बार किसी पर भरोसा किया है पहली बार एक रिष्टा बांदा है तुम से ड़ते हैं कोई तूम मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा तुम्हारे साथ तुम्हारे साथ सुनके मैंने जो अपना पुना रीको उसको तोड़ना देना तन्हा मुझको छोड़ना देना हर गम से पचा लूँगा मैं रखना या रखना वाला पाहों में छुपा लूँगा मैं कर लो पकाई रादा तुम्हारे जो कहा मैंने वो सुना सुनके मैंने जो सपना पुना देखो उसको तोड़ना देना तन्हा मुझको छोड़ना देना तुम्हारे साथ जाओंगी मैं रखना या रखना वालाता तुम्हारे साथ जाओंगी मैं कर लो पकाई रादा सुम्मी जो कहा, मैंने वो सुना जिन्देगी में अगर आई मोड कोई हो न जाना सच्छी में अधारीन जुदा रात हो या हो तिन रम हो यह खशिन मैं तुम्हारा रहोंगा सता मैं विर्वान गाना ये मनन धूति गाना अब ये बंगर सुम्मी जो कहा, मैंने वो सुना उनके मेंने जो अपनाब ना देखोस को तोड़ना तेना तन्य हा मुझे को छोड़ना तेना तुमसे मिलने से पहले मैं आप एखबर क्यार क्या है मुझे क्या अब तुम्ही जिन्देगी भड़ा में हम पर माननू ये इजाजत है क्या जीवन हर तुमको जाओगा रखना याद अपना वादा हो तुमको ही मैं अपना होगा कर लो पक्ता इरादा तुमने जो कहा मैंने वो सुना सुनके मैंने जो सपना पुना देखोस को तोड़ना देना तन्य हा मुझे को छोड़ना देना तुमको हर कर चाहूंगी मैं, रखना याद अपना बाता, तुम्हारी बन जाऊंगी मैं, कर लो पक्ता इरादा, तुमने जो कहा, मैंने वो सुना, तुमने जो कहा, मैंने वो सुना अलो, अंशु जी, अंशु जी, क्या बात है, लड़का कौन है, कौन से लड़का, देखा कविता जी, लड़किये का नाम पूछते हैं, इनका चेहरा कैसे गुलाब से खेल उठा, आपको इंके चेहरे पर कहीं, प्यार मैर का असर तो नजर नहीं आ रहे है, क्यूं फरिशान करें उसे आरंग, अले भाई, इतना तुहक मेरा बंगता है, इस पे, यह मेरी असिस्टेंट है, लड़की का नाम क्या है, जी विजे, अना थोड़ा सा फिल्मी है, लेकिन चलेगा, कब मिलवारी हैं, किसली सा, ताकि तुम दोनों की शादी जल से चल करवादी जाए, नही तो अब यह न बता गई कि वह आप से अपनी गल्फिन के बाले में भी डिसकस करने लेगा, बहुत अच्छी सावबत में पल रहा है हमार बच्चा, इसमें क्या बुरी सावबत है, क्या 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 प्यार करने का हख नहीं, वो बदलने की कोशिश कर रहा है, और अगर उसमें उसे मेरी मॉरल सपोर्ट की ज़रोत है, तो इसमें क्या बुराई है, यह कौन सा लट गया है, वो ही गुरूडा मावली केप्टन दादा, अनल उसे तुमसे माफी भी मांग ली है, और वो बहुत बदल गया है, उसमें तुमसे कुछ नहीं कहता, इसका मतलब यह नह अधिक्स, आम आम सॉरी, आम सॉरी माप, तो क्या करें इन के विजे साब के बारे में, तल्शाम को खाने पर बुला लें, इसक्रीड आइडिया, अगर विजे साब हमारे सवालों के सामने ठिक है, तो मैं सम्झूगा कि वो तुमारे प्यार के ताबे, हम्हार। अब ही तक घर के बाहर रुबाब जमा रहे लाता अभी घर पर भी रुबाब जमाएगा अच्छा है अच्छा है एकरन इसका शादी धुम्दाम से मनाए जाना चाहिए जो भी खर्चा होगा ये अंकल करेगा फुश्ट तो टोब्लम है कोई इधर इधर तुशादी कर रहे है तेरेकुट खुश होना चाहिए हैंकल है कि अब ये काम नहीं करना चाहता है है तो यह काम कर तुख्र के साथ इधर रहे किरन का मदद कर तेरी को अपनी चिकिनी को भी तूपालना होगा ना नहीं आप समझें कि मैं अबके लिए कामने कर सकता मैं अपनी मैनत और इमानदारी की कमाई पे जिना चाहता हूं एग और कि का बोला यह कर दो शेला का धाऍवा नीजुमान दारी करता है वह सब मेहनत और अर्वर फसके ज़ेए जिन्त की जीता है मैनत और इमानदारी का बात करता ही है बेजा फिर गया है साले का अंकल वो लड़की मुझे सही आदमी समझती है मैं उसका विशास कैसे तोर सकता हूं लिके मेरे कुछ उड़ सकता है वो भी साला एक छोकरी के लिए अंगल प्लीज ऐसी बाते मत कीजिए मैं उस लणकी से प्यार करता हूं शादी करने वाला हूं से ठीक है जा मैं इस साला एड़ा था जो तेरे को गटर में से उठा के लाए था जा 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 बापा जबी उदर सा काल रहा सा भी यह साला कल कल लंडा और आपने इसे आएसे जाने क्यों दिया जाना किरन अब ऐसी काम कर नीज बेकार हो गय आए खुझली हो गया ऑस आले कुट्टे को सही आदमी बनने का कुझली आता है तो जाने दो ना एक जाएगा दो आएंगे चार आएंगे तस आए जिस दिन तु अपना कुट्टा पालेगा ना उस दिन मुझसे बात करना समझा और यह गिंति की और कर से क्या अगर यह खुजली फैल गया ना तो बाकी को तभी सर जाएगा पर पट्टा अपने गले में बांद कर घूमना ते बाप रिटार हो या तुछ किरन कि इस साला चिकने का छोकरी को इधर उठा किला है इसका खुजली अम्में मिटाता है कि वीजेए कि सर मैंने कहा था ना यह ज़रूर टाइम पर आएगा हाई वीजेए मैंने सकसे ना राइस मेरी है वीजेए इतना क्यों घुपरा रहे हो यह मेरे बस है अगर इसने तुम्हें मेरे बारे में डरा रखा है तो रेलाइक्स मैं कोर्ट में लोगों की बोलती बन करता हूं बाहर नहीं कमान कमान आइश्यपथ आओ प्लीस कमें कम कम रहूल का है रहूल बच्चे के बढ़्ध पर डिगे तो फेल टो यह अंच्छों के दोस्त बस्त मैं स्थे विजय राइट बट्री अब यूही सप्राइज खड़ी रहेंगी तो हमारे केस्ट भूगया मर जाएंगे इसलिए अपने चेहरे से ये शेल्ल शॉक्स सप्राइज को टेबल पर रखो किछन में जाओ कुछ गर्म-गर्म खाना त्यार करो अभी लाई वे सदान और जब कहती है कि अभी लाई तो इस चोड़े से अभी लाई में सारा प्यार सारी मंता समा जाती है किता संगीत लगता है अन्विलीवबल है ना मिया तांसन आप सरा कोल्ड रिंग कोल कर देंगे मैलाती सर तो भाइवेजे क्या प्योंगे था है किसी भी कोई सवट्रिंग है या किसी एर कर नाम है यह थे आर्न आप को ज्यादा ही बोल रहे हैं आन्ड में बेस्यादा नहीं बोल रहाँ दारसल हमारे मेहमानी कुछ नहीं बोल रहे हैं वैसे करते क्या बिजनेस इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस है इनका आजकल बिजनेस का ही जमाना है वहना नौकरी से तो सिर्फ दो ही रोडी मिल दिये बच्चों के लिए दूद्ध हमारे लिए टॉनिक तो बिजनस ही हो सकता है वैसे किस आइटम में आप डील करते हैं लेकिन शाहद आपके सामने शर्वार है अरे इसमें शर्मानी की क्या बात है एक से जादा कार होना कोई जून थोड़ी है हां कार खुद की हो जुरी की नहीं राइंट रोज नहीं नहीं गुमते हैं लेकिन पता है किसी बात का भी गुमान नहीं वेरी गुड बहुत कम उबर में बहुत दादा तरक्ती पाली है तुमने वरना इस उम्रों में नौजवान तो आवारा गर्दी में लगे रहते हैं इसे हमारो उसे धमकाव बाइक जलाओ यह यह कहते हैं सर इनका तो कई शेहरों में बिजनस है तो कहते हैं शादे की बात ध्यां से दूर चले जाएंगे इस शहर से दूर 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 तो तुम्हें जाना ही होगा अंशू अगर कब तक छुपा पाएगा यह सच कि यह कैप्टन दादा है कैप्टन दादा आंशू यह विजय नहीं है यह गुंडा मॉलिक कैप्टन दादा है इसी पस्ति का कीड़ा इसका बिजनस इंपोर्ट एक्सपोर्ट का नहीं बलके गुंडा गर्दी और हफ्ता वसूली का है यह कार खरीता नहीं बलके चोरी करता है वसकर आनंद बहुत हो गया कैप्टन तुम कुछ बोलते क्यों नहीं चुप क्यों खड़े हो यह क्या बोलेंगे जूट के अलाव अंशु यह सच है कि मैं विजे नहीं कैप्टन दादा हो लेकिन यह भी सच है कि मैं विजे बनना चाहता हूं लेकिन तुमने विजे को पहले ही मार दिया है मेरे सपने को तोड़ दिया मेरा घर मेरी ग्रेस नी मेरे मेरे कहल को खत्म कर दिया है चले जाओ यहां से आप्ट कि उसे जलीर कर सको रुख जो कैप्टन तमाशा मैंने शुरू किया था ना मैं इसे खातम कर देता हुआ मैंने तुम्हें देनर पर बलाया था यह लोग खाओ और केट डाउट तुम्हें पहली उसे सच बता देना चाहिए था मेरा सच पहले भी यही था और आज भी यही है एक लावर इसको रोटी की भीग दी जाती है प्यार की नहीं उसे जिल्लत मिलती है लेकिन अपनी सचाई को बदलने का मौका नहीं मिलता यही सच है साला मेरे को हिंदी फिल्म का स्टोरी सुनाता है नहीं नहीं काल्रो साब मैंने उस लड़की को वकिल के साथ पहले भी देखा है मेरा साब की बतीजी है वो और वो उनी के साथ रहती है तो क्या हुआ बाबा ने बोला उस लड़की को उठा के लेके आने को तो लाया क्यों नहीं है चुप अच्छा हुआ तेरा मा को भगवान ने उठा लिया वहना दो दो बेवखूफों को कैसे पालता मैं वो सिर्फ लड़की नहीं कमिश्णर का भती जी भी है है तो कमिश्णर कौन सा मारे रिष्टे में लगता है कि लगता तो नहीं लेकर क्यों न हम उसे को रश्फा बना लंए तेरा शादी बना देते हैं उस लड़की किसाथ अरे पागल हुए कि बबाबा सुबसे को मिला नहीं तू कौन सा किसी के साथ शादी बनाके उसी के साथ रहने वाला है मैं कर जानता नहीं ते रुगू अ पाइट करता है बाबा तू रिटार हो जा तेरा टाइम हो गया अभी एक रहन समझा दे इसको बना इसको फिरा रालेगा अरे क्या राजबाय मांजा ना यार मांजा आई शपात वो बहुत काड़क आईटा हुए अरे क्या काड़क आईटा मैं किसी दे बिना देखे शादी क क्या करें कि क्या करन कि तो जानता है कि मैं किदर से दंदा शुरू किया था कि क्लब में पत्ता सेट करता था है ना लेकिन जब से यह अंकल का अलरा बनाना मैं यहांते लिए बहुत खुजाता है बहुत को जाता है कि आप देखना तो मैं कैसा एक एक पत्ता सेट करता है यह साला चिकना क्याप्टन जानता नहीं यह अंकल कैसा अखा घिंपिरा डालेगा अंशू यह तुम एक्साइस कर रहे हैं खुद को सजा दे रही हो सजा ही समझो लेकिन क्यों वाइए एक्सक्यूज मी मैडम आपके अंकल ने आपको नीचे रेस्टरेंट में बुलाया अंशू मेरी बतीजी ही नहीं कि मिरी अपनी बेड़ी जैसी है इसे अपनी आउलाद की तरह पाला आई कालर साइब तो औरे हम आयोधिम कल को तुसका शादी किसी पीस वाले से करेंगा और फिलिसे वाला मेरा दो आप क्याहिप आपके ट्रॉz तु अपना बैटी का शादी व्राज सेО दिका औरा आप मेरे कोई प्रमेस नहीं कि ए法 खाली पर इसको सपने मत दिखा दू इसको इसको क्या बोलता है अभी इसको डेट बोल डेट अरे सका ऑलाद नहीं तो क्या जबर्दस्ति मैं इसका बेटा बन जाऊंगे ठीक से बोला लो अंशु भी आ गई आऊ अंशु आऊफ इंझे मिलो मिस्टर काल रां यहां के मलने हुए बिज्नसमेन और यह हैं कलो गए नइकले लड़का राच आए ह ritual यह है क्या बागतài है अंशु यहां के health club की member है क्या अजु यहां एक्छाइस करने आती है क्या था आच्छा है अच्छा है अच्छा रे अच्छा यह तेरा चेरा ऐसे एच्छा लगते थे विगर गई क्या आए भाबा तुमी अग्ल मैं बॉट फुरी तो गहीं अगर आप और नामाले तुम्हार जो और आट जाते ऐँ जगाते हुआ ऑके बटा आ रवर्पवे युद्ध ह खुद भी फैसला करते हैं मैं रिष्टे का नहीं बिजनिस का बात कर रहे ला है बिजनिस का बिजनस अच्छो मेरी बात तो सुनो अच्छु को कर आंचो अच्छो अच्छ रिष्लिت मिटा तुम इतनी मुझी बुझी सरा रहे होו हात तुम लोगों की जनुरेशन दें गरें लएंद लोगों को हसते खेलते रहना चाहिए जिन्दा दिल होना चाहिए और मुवीस क्लब्urers को बगर में जाना चाहिए वाइद अवे राज का फोन आया था वो तुम्हें डिनर पर ले जाना चाहता है राज मुझसे फोन पर परमिशन मांग रहा था कि क्या मैं अंशी को बाहर ले जा सकता हूँ अरे मैंने कहा क्यों नहीं अब तो तुम लोग का रिष्टा पक्का हो गया है एक गूसे से मिलो जिलोगे नहीं तो जानोंगा कैसे एक गूसे को शादी से पहले है है पुष्पा इने वन्हुन पताया नि कहार मैं तुमइरा और राज़ का रिष्टा पका कर दिया है एテट अब गराकल मैं राश्य स्वी नहीं करना चाहती मुझ में भरोटा नहीं इना मैं और ग्ल्ड Alrighty मेरा मैं कालरा साब को जुबान दे चुका हूँ कम ओन डार्लिंग सिर्फ जबान ही नहीं तुम तो अपना इमान भी कालरा को बेच चुके हो शरप पुष्पा तुम्हें बीच में बोलने के कोई जरूरूद नहीं है चाके शराप पी और बंस अंकल आपको कम से कम उसे पूछ लेना चाहिए था किस दुनिया में रह रह रही हो तुम बेटी दड़कियों से पूछा नहीं जाता बक्वास मत करो और तुम राज के साथ बाहर जाओगी कितने कमीने हो तुम मिस्टर मेहरा जी अपनी ही भती जी को उस कालरा की यहां रिश्वत के रूप में भेज रहे हो ठीक वैसे जैसे एक दिन मुझे बेजा गया था तुम्हारे यहां चिलाओ मत मैं तुम्हें अंशु का दलाल बनन अपने नहीं दूगी समझें अपनी अउकात में रहो रात की मार भूल गें क्या कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि मैं राज के साथ चाहूंगी कि वैसमें मेरे पास खोने के लिए रखा क्या है सारी साथे तूट चुके है अब जिदेगी भाई टुकड को ही तो बटोन है अंशु कि अजु अच्छ नंस प्रिंग से दे वहां आगे बैठों मेले क्या दाओ कि अजु अच्छ निख दो देन से तुम्हारे गहर के बाहर खाना था लेकिन तुम्हें मुझे देखा भी नहीं आज जब तुम घर से बाहर निकली तो तुम्हारा पीछा करता करता यहां पोचा क्यों क्यों पीछा कर रहें तुम्हें मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए अंचु मुझे सिर्फ तुम चलिए अंशु यह क्या बत्तमीजी है यह सब क्या था इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं तुम बाहर जाओ अंशु एक बात याद रखना आज से मेरी मर्जी तेरी मर्जी है और तेरे पर और को नज़र डालेगा में को बरदाश्ट नहीं होगा है उस क्याप्टन को जो मैं करूंगा वो अलग लेकिन तेरे को समझती है न तु मुझे करो नीचे आजा मगीन साब मगीन साब ये गुद्ध आपसे कुछ बुच्टा जाता है उस दिन आपने अपने घर में कहा है अना गुद्धा है ममाली यू याद है मैं मानता हूँ उन्ना हूँ ! हां और लिकल का लिशल स्सेट है !! प्रणत ना भुलने की नहीं है ना इह मत ! आर रहे लिखे लोग है रहे लोग है यहीं सीसा स्कूमीन है ऐ सोच में देखा रे सुद्टिक प्रश्तिक रख्याद्टर पर शाहरा है वंदर लगष्ट हो रहा है करें चल्द बेस दो कम्रे में लिए यार्ट नियार्ट रसकी नियार्ट राउड़ा दोस्त बंते हो साले, हाँ, यही दोस्ती है, हाँ, यही दोस्ती ने भार रहा हूँ, एए, काल जा रहा हूँ, एए जाओ सालो, किसी का साहरा ने जे मुझे एए, हाँ, एए, हाँ, एए, एए, हाँ, हाँ तो अन्छो को कैसे जानता है? जानता तो में तेरे बाप को भी हूँ अरामदादे वो मेरी होने वाली बीवी है उसके बारे में सोचने के लिए भी में तेरा भेजा साबुद में छोड़ूगा पॉर्ट आप लाम एटे लिए पॉर्ट अगेला समय कर्मार्थे लेके नितना याद्र में जशेवी आपको मुझसे चिनने की कोषीच की मुझसे मादारूगा येश आपको मुझसे गोजने की के लिए वाव येश जाच एब आपको आपको मेरी है मैं उसे जान से मार दानुगा अरे कहां जा रहे हो किसको मार दो से उसके तुम्हें अंचु का फ्यार मिल जाएगा अरे आज सक तो यह करते आयो जब देखो तो दारूबी के पड़े रहते हो रास्ते में लोगों को गाले देते भिठते हो अरे अगर उसका प्यार जीतता है तो पहले उसके दिल में अपने लिए हिस्सत तो पैदा करो ताकि लोगों की बदनामी सहने के लिए उसके पास कम से कम तुमारी हिस्सत का सहारत हो बद लो गैप्टन बद लो अंचु का दिल अपने आप बदा जाएगा आप जाती क्या मेरे बारे में जानना भी नहीं चाती कुछ नहीं कहां जा रहे हो मुझे नहीं चाती कम आप जानना बारे में जानना कि आप टिल मुझे आप जानना भी आदाएग्टन बद लोगता है गम से बिगलता है दिल, जितने भी उसुने बहे, उतना ही जलता है दिल, कैसी है ये आगन, कैसी है ये जलन, कैसी बारश हुई, चल गया है चमन, कैसा ये सितम हो गया, पाया ये सिताबक हो गया, लगता है नसीब मेरा, हमेशा के लिए सो गया, कैसी है ये ये आगन, कैसी है ये जलन, कैसी बारश हुई, कैसी बारश हुई, चल गया है चमन, बारश हुई मैं हूँ और यादों की हैं परचाईया ठोकरे हैं आर हैं रुसवाया दूर तक कुछ भी नजर आता नहीं हर तरफ भैली हैं बस तनवाया जरत थे जो मेरे लिए बुझ गए वो सारे दिये तू ही बताने जिन्दगी अब तक पोई जिये कैसी है ये अगन कैसी है ये जलन कैसी बारिश हो ये जल गया है चमन च्छा गई गम की घटाएं क्या करों रो रही है ये खवाएं क्या करों भूरती थी रस चुकानों में कभी हो गई है वो सदाएं क्या करों जाने अब जाना है कहां आखों में है जैसे धुआं मिलते नहीं है रास्ते बिट गए सारे निशां कैसी है ये योगन कैसी है ये जलन कैसी बारश होई ये जल गया है जमन क्या आखों परसी में कर दोड़ा है? आपर बसिविए करने आगे देमीं मुझे तो जले आपर जाए ये रितो ये यो ये यो ये ये अप्द का अगरे वेजा आपर लेडेको आपर आपर जाए चले आत्या आपर देखा अगरे अचरणस एक जो रोड़े ऑने शुकर के जिलेगे म।छ फोक रेखाए अरे क्या तुम्हों क्याप्टिल के नहीं छोगरे हैं? अपे यह सारे हम लोग अंगल के पुरानी छोगरे हैं चोड़ो, अरे कांगरे हैं तोर दो स्थाने की जगा को अरे मेरी जाप्टिल है यह मेरी बस्ती है क्या से कोई हफ्ता नहीं जाएगा कालरा को कप्टन बीच में मत पड़ अंकल कालरा को पता चलेगा तो बहुत नाराज होंगे समझा क्या हाथ मा छोड़ेगा हाथ मा छोड़ेगा कर दो कर दो मेर्ट कर दो! कि आप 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 साले अमरे कर चाहू, तुम्हें तुम्हें तुझे जान से मार सकता लेकिन नहीं तुखारा के पास जा और बता दे उसको कि मैंने अपनी परविश्च का हिसाब चुकता कर दिया कर दो हुआ जा बहुत जा जा लिए हिमत कैसे घूर वापासाने का जाने दो कारा साथ जाने दो आज खल वह कैप्टन को जादा भड़ भड़ाने लगा है यिया ने को आप बोलेां तो कमतीच कर डालता उसाले को नहीं मा नहीं करें तू को की है कि स्कास्ते हां क्रेशान का राकट हम गटर हुं उसका जुमान काठके उसको गटर में दाल दे साला भीक मांगने लाइक मरत विद्य ह approx करे आप आप खामखाम परेशान हो रहे हैं मैं देख लेता हूं उसको क्या नहीं मुझका कि क्या देखेएगा तू है पहले अपनी लॉंडिया को तो संभाल वो जो बती जी है ना तेरा उसे के पीचे वो साला कैप्टन तुम हिलाता गुमता है जानता है बात करते हैं हम पुलिस वाले हैं मुझरमों को ठीक करना हमारा पेशा है अगर हम अपने आउकात पे आ जाए ना मिस्टर कालरा फिर द आओ आओ क्यों अलार बहुत इन वार रहे हैं क्यों साब मिलना ही था तो प्यार से बुलाने का था ना वहां जाते कि अनन्द मैं तुमसे सिर्फ सच के लिए लगने को कह रहे हूं बस उसे चुड़वा लो कभी था क्याप्टन दादा जैसे लोगों की जगा जेल में है सलाखों की पीछे अगर वह निगल गए तो पूरी सोसाइडी को सड़ा देंगे आनन्द आज मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि तुम्हारी सोच है कितनी हो थी हो गई है को और आज तुम आपने को बदलने का अधिकार डिशाना अजयर वहार रही है कावीता यह तुम्हारे जीत नहीं आनद ये तुम्हारी हार है तुम्हारे आधर्शों कि हार क्योंकि आज सुब क्याप्टन के उसका अधिकार चेन रहे हो अपने आपको बदलने के अधिकार तोविता चलिए गफलत भाई इस शहर में और भी वकील है तोविता इस कप्टन की पीचे हमदर्दी जाय करने की कोई ज़रुवत नहीं माफ करना भाई माना चोटा मों बड़ी बात कह रहा हूं कैप्टन को आज भी किसी की अंदर्दी की ज़रुद नहीं और उसके अंदर के विजय को है उसे आप लोगों का साहरा चाहिए क्योंकि इसने वह सपना आप लोगों इस होबत में रहे के देखा है आपको ठीक नहीं और आज के बाद किसी कैप्टन से विजय बनने के उम्मीद भी मत रखना भाई ले जाइए से ले जाइए जमानत को हत्यार बना लिया है इन गुंडों ने कुछ वकीलों की मदद से माफ करना इस्पक्टर साब दूसरों पर इल्दाम लगाने से पहले ज़र अपनी वर्दी वालों के और भी देख लीजेगा गफलत भाई को भी ताम इनने लेजा इनकी बात का पुरा मत मानिये खान साब दरसल पहली बार किसी इमानदार पॉलीस आफसर से मलगात हुई है लेकिन मजरम कानून का नहीं हालात का है इस शहर में काला नाम का एक उनेगार है जो कैप्टन जैसे नौजवानों को जिंदगी के रंगीन सपने दिखा कर उनसे गुना करवाता है लेकिन कैप्टन ने आज उस मौताजी को ठुकरा कर एक सही इंस्तान बनने का सपना देख सबसे हैं मुड़का के बैठी लिए यार किया मुओ अजाता नहीं है मा ना नाधा कर दोल्क ही जेल के सात मेरा ऐसा रिष्क्ता है ना काहँ जांहें गोल यार मेरा घो होटा मोटा चोड़ मेरे लिखार है फोटा मोटा है यार था अच्छा का था-च्छा न रहा हाँ अ- हमें आपष्णиватьॢ़ी हुआ एक मैकी था प्रें कर लोगा ंपास, मेरे बाप फिर अंदर को ओड़नी, और उस लेड़नी गाम आप रम्हारु होगा, यह अओख related। पुरिए की अंदर जचाब को भी खिला दिये, पतानिहां किया जटक आगिया रमिती पॉरी प्राइप गीडल आरे सुनना जब पूरी तो सुनना ठाच्छा अले चोटा मोटा चोर जो उमर करते हम जाद की और जात कु यह एंदर कंपके अले क्या भां प्रोरा परेशान हो यार जेल जाना को बुरी बात नहीं है अरे अच्छे तो बड़े बड़े बातनों लोग बाभी अंदर गये ले भाई तो बोलता हो जो अंदर रे जावे ना उसको बायर का वैल्यू नहीं मालूम पड़े यह है कि अबायर की बाद चोड़ों अंदर फिट में बहुत दरद अब ही लगाती है मज़ा आ जावे लाइफ में क्या आजा चुटू पान लेके अरे गफूर नर्वस हो रहे ला यार गफलत भाई चलिए खाना लग गया अरे क्या वाज़ा अरे कैप्टन चलो उठो चलो खाना खाला जी मुझे ने खाला है अरे रोटी को इंकार नहीं कर कारा है मैंने रोटी को गभी नहीं ठुक रहा है नहीं सचमुझ दीदी मुझे भूख नहीं है मैं चलता हूं अरे तुम कहीं नहीं चाओगे नाम जीदा कुछा लोग जी मुझे भूख नहीं है तो क्या था पड़खा हो अपने बढ़े अधे का हाथ से कि एक दिन इसी घर में मैंने तुम्हारे साथ कुट्टा की तरह स्लोक किया दू है नहीं कि मुझे बाफ नहीं करोगे मेरे भाई कि मुझे नहीं कर लूँ उसने मुझे द्हुका दिया है अच्छो क्या नहीं सर मैं कैसे यकिन कर लूँ उसने मुझे द्हुका दिया है अंशू कैप्टन आज एक खदम बढ़ाया है विजय की और तुम्हारी और तुम्हारी प्यार नहीं उससे बदला है अगर आज तुम्हारी नहीं दोगी तो अंशू यह ठीक कह रहे हैं सचा प्यार ही इंसान को बदल सकता है तो खुद एक बार उससे मिल के अपनी तसलिक क्यों नहीं कर लेती कि वाकई कैप्टन विजय बन गयाए की नहीं अंशू इंसे कह दो कि तुम नौकरी नहीं करोगी तुम्हारी सगाई हो चुकी है माफ कीजिए मैं इन्हें नौकरी पर ले जाने नहीं आया हूं मैंने ये बताने आया हूं कि कैप्टन सुदर गया है गुंडे कब से शरीफ इंसान बनने लगे मिस्टर आनन सकसे ना जब और तुम आज के बाद घर से बाहर कदम नहीं रखोगी समझी ना मैं कभी अंचू से मिला होता ना ये दिन देखना पड़ता क्या मतलब वो क्यों आई मेरी जिंदगी में वह क्या बात है अगर अंचू तुमारी जिंदगी में नहीं आती तो सब कुछ ठीक रहता है अगर तुम अंचू की जिंदगी में नहीं आते तो आज वह भी खुश होती क्यों कायरो जैसी बात करते हो तुम हाँ सारी गलती मेरी है मैं ही गलत हूँ अपने आपर तरस खाना बंद करो यार पता है तुमारी प्रॉब्लम क्या है तुम्हें हर चीज आसानी से पालेनी की आदत सी हो गई है लेकिन मिस्टर एक आम इंसान की तरह जिंदगी बिताना बहुत मुश्किल होता है अंचू को सबने तुम नहीं दिखाये थे ना क्यो अंचू तुम यहां क्यों आया हो अंचू तुम मेरी गल्ती की सजा खुद को क्यों दे रही हो तुम्हें गलत फैमी हुई है नहीं अपने आपको धोका दे रही हो मुझसे बदला लेने के लिए राज से शादी कर रही हो यही शादी में अपने मर्से से कर रही हूं अंच आपको अग में जोकाए और सब्सक्रमे कि अधूओं कि अपनी नहीं तुम से अपनी नहीं तुम्हारे कि मुझे कुछी कर रही हो हाहा मैं कर रही हूँ ठीक है इससे पहले तुहारी राज से शादी हो मैं उसे मार दूंगreal और वो तुम्हे छोड़ देंगे? क्या करेंगे वो? मार देंगे ना मुझे? मारने दो, लेकिन मैं उसे जिन्दा में चोड़ूगा. क्या समझते तुम अपने आपको? मैंने तुम से ऐसे क्या मांगा तुछ तुम्हार बास नहीं था? क्या जरुते मुझे जोड़ बोलेगी? मुझे जोड़ सपने दिखाने की? क्या हो ने दिये ये सब? मेरे साथ चलो अंचुँ. मैं अपना वादा बोला नहीं, तुम्हारा हर सपना सच बनाऊगा. तुम्हारे घर का सपना. हमारे अपने घर का सपना. तुम्हारे जोड़ बास्टर्ड! तुम्हारे जारी है? खबरदार जोड़ पे हाथ होचाया. पाटेल, सुर्वे! तुझे अभी बताता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ? चल, बढ़े जाओ इसे! अभी बताता हूँ पुलिस वारे पे हाथ उठाने का अंजाम क्या होता है? कुंड़ा मवाली, बंद के तो इसे! नहीं महरा साहब, आज तो वह अंशु को लेके ही जाएगा. छोड़ तो इसे, वरना बोली चला दूँगी. पुष्मा? जाओ बेटा, ले जाओ अपने अंशु को. पुष्मा? पुष्मा? आज तो अगर मैं विध्वा भी हो जाती ना, तो कुछ नहीं. सराब? हाँ अंशु, यही एक रास्ता है, लेकिन खबरा मत, कानून तुम्हारे साथ है. माला के बगालत नहीं चलती, लेकिन मैं तुमारी मदद जरूर कर सकता हूँ. वकील साव, अभी जल्दी चलो, वरना पुलीस भी आएगी अपनी मदद को. खान, मैं महरा बो रहा हूँ. अब यवी कर्पनी यहां से मेरी भुतीची को भगा के ले गया है, वो जोरूर शहर छोड़कर बाहर भागने की कुशिश करेगा. शहर में चारो तरह से नाकाबदी लगवाओ. फाइंड हें मैंने अरश्ट बास्टर्ड. वो के सर? वो वकील जिसने उसकी जमानत करवाई है, उसकी भी अचीतर से खबर लो. आइवान इमीजी इटक्शन. पैड लग कमिशनर. किसकी बैड लग है, वो अभी पता चलेगा. अन्षू, कल सुबे मैं तुम दोनों की शादी रजिस्ट्राइट के आफिस में करा दूंगा. तब तक तुम दोनों गफलत भाई के साथ रहना. बस तिम्ही सरूफ पुलीस तुम दोनों की तलाज करी होगी. नहीं वकील साब, हम राद सडकों पे गुजार लेंगे, वैसे भी इन सडकों से मेरा बहुत पुराना रिच्ता है. अरे क्या जुता मारेला भाई, अरे इस गरीब का भी छोटा से ताजमेल है. और अपनी मुम्तास क्या है क्या तफ़न उड़के सो जाती है? जिस्तर अब होंगे तो आप उन होंगे, यार के लिए दोड़ियो कुर्वान ही दे देते हैं, क्यों वकिल साब? विजय, गाड़ी यह नहीं रवतो, मैं उतफ़ता हूं. अरे गफ़त भाई, नाका बंदी. एसलिकी लुड़ कंच एक आपारी इसलिए मार को आई भी। भाटाच यह थो fakir एक बादोन! एक डिरी दो! एक शुए से जो डिरी आउ निरी दोका है मैं पुए स्थकानल कर दो कर दो लो कर दोगा बोल स्लेब बोल क्या कालरा स साब का बगने जाता है आट कांती लोंडी तो कमिष्णर की बेटी कांती संलगे घिख वो सांबरा एक बाहंक भागिले Ana तेरे मुपे थपन मारके गया हो तेरे बाप जिन्दा है अभी चिला मत अरे का कुछ लाएगा नहीं साहा दिन दारू भी दरता है मैं कुछ करेगा उस वाले कैप्टन को छोड़ू आले मैं सच बोलता है तू अरे माई क्यों जूट मोलू मेरी पुरानी दुश्मनी उसके सा इसलिए तो है आपके पास मैरा को फोन लगा करन और लड़कों को पोल दे अखा शेयर को बोल दे अंकल काल राको कैप्टन चाहिए आप कहीं दूर चले जाएं हम आप कहीं दूर चले जाएं हम दूर इतना की हम जो न सके कोई हम आप कहीं दूर चले जाएं हम आप कहीं दूर चले जाएं हम दूर इतना की हमें छो न सके कोई हम आप कहीं दूर चले जाएं हम पूलों और कलियों से महके हुए एक जंगल में एक हसी जीर के साहिल पे हमारा घल हो उसमें भीगी हो इन घास में हम चलते हो रंग और नूर में डूपा हुआ अर मंजर हो मैं तुझे प्यार कर मेरे सनम तु मुझे प्यार कर मेरे सनम आ कहीं दूर चले जाएं हम कर दो कर दो शाम का रंग हो गहरो तो सितारे जागे रात जो आए तो दे शम से अंधेरे लाए चांद जब जील के पानी में नहाने उत्रे मेरे बाहों में तुझे देखत शर्मा जाए मैं तुझे प्यार करूँ मेरे सनम तुझे प्यार कर मेरे सनम आ कहीं दूर चले जाएं हम दूर इतना कि हमें छो न सके कोई हम आ कर यी दूर चले जाएं हम आए शपत पुझे क्या हो आए जाएं क्या हो आए जाएं को ने इंस्पेट साफब कमीश में रागिवादी जाएं पुझे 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 इंस्पेक्टर साहाब वो लोगे आपर गोले चलाई फिर वे आपको यकिन क्यों नहीं हो रहा ये सब चाल है मेरे अंकल की इसे विजय का कोई दोश नहीं देखिए मैडम जब तक कारवाई पूरी नहीं होती तब तक कैप्टेन मेरी हिरासत में रहेगा इनके वकील आते ही ह अगर आप घर जाना चाहें तो जा सकती है अरे किसके घर जाएगी ये उस अंकल के जो इसे रिश्वत बनाकर कारा के घर बेजना चाहता है अगर मैं उन लोग के हाथ लगी तो मेरी शादी जब artsy करवा देंगी हो में इसमें क्या कर सकता हूं हां हां हाभ आप लोग तो सिर्फ आमें पकर शकते हैं मार शकते हैं काररा के हाथ हो बेच सकते बस यह कर सकते हैं वहन्ना पड़ासाब आप पुलिस वालों की ये खासियत है कि आप अपनी सुलियत के लिए किसी की मुसीबत को अपना लेते हैं या ठुकरा देते हैं लेकिने एक बाद याज रखते हैं कि कालरा को कोई मुसीबत ना हो मिस्टर सगसेन आप कहना क्या चाते हैं आप समझते हैं कि सब पुलिस आफिसर्स करप्थ हैं अगर ऐसा होता तो अपना किस देश में ताना शाही होती आपको ताज़ुद तो होगा लेकिन बहुत से ऐसे पुलिस आफिसर्स हैं जिनकी वर्दी के अंदर उनकी रील की हड़ी अब तक सलामत है और हमेशा रहेगी शाद आप जानते नहीं मैं इनकी शादी कल कोड़ में करवाने होना था वो कभी भी हो सकती है लेकिन आज रात को कैप्टेन यहीं रहेगा मैं कल उसे अधालत में पेश करूँगा आपको नहीं लगता कि उनकी जान को अभी खत्रा है कैप्टेन की हिफाज़त मेरी जिम्मेदारी है है कैप्टेन हलो हलो कान मैं कमिशनर महरा बोल रहा हूं क्या हो रहा है वहां मैं भी आपको फोन करने वाला था कमिशनर साहब यह पूछने के क्या हो रहा है यहां पुलिस टेशन में पुलिस वालों पर हमला होता है एक हवलदार मारा जाता है और मैं जखमी होता हूं यहां पर कुछ लोगों का मानना है कि आप इस वारदात पर कुछ खास खास रोशनी डाल सकते हैं हमला किसने किया मिस्टर राज कालरा ने आप उन्हें जानते हैं ना क्या बक्वास कर रहे हैं तुम जिहां मिस्टर राज कालरा ने जबरदस्ती आपकी भतीजी को ले जाने की कोशिश की रोखड़े पर हम पर हमला किया और एंकाउंटर में मिस्टर राज मारे गए वाट? राज मारा गया? आपका राज कालरा मारा गया. ए मेरा, क्या बोलता है? राज मारा गया? ए खान, मैं कालरा बोलता है. कौन मारा मेरे बेटे को? कौन मारा मेरे राज को? बोलता क्यों नहीं, जवाब क्यों नहीं देता? मैं कालरा बोला है, अंकल कालरा! किया अब भी पुलीस प्रटेक्शन के बात करेंगे इंस्पेक्टर जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं शर्मिन्दा हूँ और पहली बार मजबूर भी मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास वक्त की कमी है तुम दोनों की जान को खत्रा है और अनन बाबू आपकी जान को भी क्योंकि कालरा को आप जैसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं मेरी बात मानिये आप ये शेयर छोड़ कर चले जाए मैं आज ही साब से बात कर सकता हूँ क्या जाए नहीं चाहिए मेरी फिक्र मत करो मैं रहूल और कविता को लेकर पहुंचता हूँ नहीं हम साथ जाएंगे बखवास मत करो अगर तुम बस्ती के आसपास भी दिखाए दिये तो कालरा को बता चल जाएगा लेकिन सर हम आपको अपको अपरिवार हैं और इस परिवार के जिम्मेदारी इसकी और मेरी है तुम इने लेकर स्टेशन चले जाओ मैं वहां मिलूगा प्रामिस एक मिनिट आप अप अकेले नहीं जाएंगे पाटे और गबर आपके साथ जाएंगे आप इन सर्कों पर चले जरूर है लेकिन मैं इन सर्कों पर मौत से भागा हूँ क्या तंडत के मेंंगे घिएाता है जे जिना के भागा, जिना कुछ Cand कि अयंशय करूओ करूफ… जतौर आड़न अंगर दया! में आया! आप रुकषिशा रंगर! आगाओन! आन! न रो मेड़! रो न रो नए! शे उन! अटा! आनी! केप्टिर बाई कर दो मौन एाई धरित फसे से के फसे टनाई तु कैपके एप्टिर शन assim थे की आ itself कर दो मौन बोल मेरा हालात बहुत बिगड़ चुके हैं आपको यह से वैसा काम नहीं करना तो क्या मैं भी तुम्हें नहीं बचा सकता है काल्रा मेरी नौकरी खत्रे में है और मेरा अज़द्ट तेरे को कुछ करने का जरूरत नहीं है मेरे कुम्मेरा कुट्था मिल गिया है जरूरत जरूरत प्रश्च तेरे को जरूरत नहीं है वह कि तुम कवीत औरहुल के सदरो अमने बाड़ी क्लिंग कर गया थो अध्धा लावार इस नहीं मारा आप अध्धा लावार इस नहीं मारा प्रम उसका अंत्रें संसकार हम करेंगे वे रोख्रे साला इदली जिये चल घरलो उनको साला काश्मिदल को घरलो आण्या चल कमीदा आण्या चल कमीदा उस तक उपर चलू इंस्पेक्टर साहब उनके हाथ में बंदुकी है प्लीज आप जल्दी पहुचिये तो कम तो क्या हुआ यह देखिए भॉस्पीटल है और आप यह बकील मैं कहाल नबोलता है मेरे को मेरा वो कुट्दा कैप्टन मांगता है तो बाहर निकलो मेरी को बता कि वो कि इधर है वर्ना मैं इधर एक एक करके सब को माड आलेगा समझ गया ना जितना टाइम तू लेगा उतना लाज शिदल के देगा यह पहला था क्या करो किया लें मुझे जाना पड़ेगा कभी था इतनी देर तो काल्रा को उल्शाय रखूँगा कि जब तक पुलीस ना चाहे कि आ कि अधा ये पड़ाली का लोग कितना तकलीव अपना बना लेता है इमोशनल हो जाता है करा ये तीरी समझ के बाहर है क्योंके तू कमजोर और बेवस के डर को अपनी ताकत समझता है कि दूसरों की परवा करने के लिए खुद में विश्वास और हिम्मत होनी चाहिए जो तुझ जैसे कायर में नहीं कि तेरे को कैप्टन का हेल्प करने के लिए कौन बोला है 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 सैला वह श्याद समझता है अपने आपको चल ठीक तू शाड़ा मैं एड़ा बता कैप्टन कि दर है बता तेरी पहुंच के बहार है वो कि कैप्टन देख कोई आ रहा है कि अपर तुम लोगा लेकर जाओं वह बिचा जाएंगे तुम लोगा लेकर जाओं मैं अच्छू मैं नहीं जा सकता यह सब मेरी वज़े से हुआ है अंच्छू वागिल साब की जान खत्र में डाल कि मैं कैसे भाग जाओं कि यलाद घूसों की भाषा तो मैंने भी सिखीती कल रहा है लेकिन इसे सच का पता नहीं मिलता तुम्हें मार भी डालेगा ना तो अभी कैप्टन तक नहीं पहुच भाईगा लेकन वो तुझे तक जरूर पूची गा तुने उसे जो वो मेनत तो रीमान दारी के पट्टी वापस आएगा ओ इदार कालरा मैं कमिशनर महरा बोल रहा हूं मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूं कि तुम कोई ऐसा काम नहीं करोंगे जिससे पुलिस को जबर्दस्ती गोली चिलाने पड़े पापा मुझे बचाओ पापा मेरे पास अरेस्ट वोरंट है नहीं कोका दे रहा हूं सरन्ने कर दो अपने आपको सरन्न चाद दिखाये न इसने अपना फायर कि अपकल वज़ एक पिलक अभी प्हें – rappelle कि मुमी एक थी बारिंग कि ने कि यह पुला थे ढूंग यह सच्वाश कुछ नहीं होता है जो होता है ताकत होता है ताकत हिरो आल आंत कि अहें जू trained्अ diffाड़ फाफभ्ज基本 य ранग याव अ वोगर यहाँ मैन्ज वोगर याउच याइ बातियोट य गया, यावबभवछ गया यावाट अज भी ओि यावभाई झाव वहाँ इर वोग उना आई श्यकर्द! ए छोड़ो मुझे, पापा, पापा मुझे बचाओ, पापा, ए छोड़ो मुझे, पापा! छोड़ो, माने, या! आपा, पापा, कि यझे भी, वा! आनन आनन देखो मैं कहती थी न यह लोग अपनी राह खुद पालेंगे नहीं दीदी हमें राह देखाने वाला मिला पर ना हम तो भटकते रह जाते हैं अरे यार तुसका गर्दन लेगा पुलिस तेरे को पकड़ेगी कानुन तेरा गर्दन लटकाएगा तेरा बाट तो बराबर है लेकिन मेरी वाइप को मैंने इसकी गर्दन का प्रामिस किया है उसका क्या रहे वाइप को बोलना आज मैं अपनी गर्दन बचा क्या हूं तुमने जो कहां मैंने वो सुना कु अरगा है देखो से को तोड़ना देना तनहा मुझे को छोड़ना देना तुमको हर पर जाँगी मैं रखना याद अपना वादा तुम्हारी बन जाँगी मैं करलो पक्ता इराता तुमने जो कहा मैंने वो सुना झाल झाल